नमस्कार दोस्तों ग्यान गंगा यूट्यूब चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सबसे पहले ग्यान वर्दक वीडियो देखने के लिए कुशा का अध्यात्मिक एवं पौरानिक महत्वा अध्यात्मा और करमकान शास्त्र में प्रमुक रूप से काम आने वाली वनस्पतियों में कुशा का प्रमुक स्थान है इसको कांस अध्यात्मा डाब भी कहते हैं जिस प्रकार अमरत्पान के कारण केतू को अमरत्व का वर मिला है उसी प्रकार कुशा भी अमरत्त्व से युकत है यह पोधा पृत्वी लोग का पोधा ना होकर अंतरिक्ष से उत्पन्न माना गया है मान्यता है कि जब सीता जी प्रित्फी में समाई थी तो राम जी ने जल्दी से दोड़ कर उन्हें रोकने का प्रयास किया इन्तु उनके हाथ में केवल सीता जी के केश ही आ पाए यह केश ही कुशा के रूप में परिणत हो गए इसके सीरे नुकीले होते है इसलिए उखाड़ते समय सावधानी रखनी परती है कि जड सहित उखड़े और हाथ भी न कटे कुशल सब्द इसलिए बना है ओम हुम फट इस मंत्र का उच्चारन करते हुए उत्तरा भी मखोग कर कुशा उखाड़ी जाती है भारत में हिंदू लोग इसे पूजा श्राद्ध में काम में लाते हैं श्राद्ध तरपन बिना कुशा के संभव नहीं है कुशा से बनी अंगुठी पहन कर पूजा तरपन के समय पहनी जाती है जिस भाग्यवान की सोने की अंगुटी पहनी हो उसको जरुरत नहीं है कुशा प्रत्यक दिन नई उखाणनी पड़ती है लेकिन अमावस्या की तोड़ी कुशा पूरे महिने काम दे सकती है और भादो की अमावस्या के दिन की तोड़ी कुशा पूरे साल काम आती है धनों में कुशा की मुद्रिका और कुशा की अहुतिया विशेश रूप से दी जाती है। रात्री में जल में भिगो कर रखी कुशा की जल का प्रयोग कलश स्थापना में सभी पूजा में देवताओं के अभिशेक प्रान प्रतिष्ठा प्रायश्चित कर्म दशविद स्नान आदी में किया जाता है। केतु को अध्यात्म और मुक्ष का कारक मान गया है। देव पूजा में प्रयुक्त कुशा का पुणा उप्योग किया सकता है। परंतु पित्र एवं प्रेत कर्म में प्रयुक्त कुशा अपवित्र हो जाती है। देव पूजन यज्य हवन यज्णो पवित ग्रह शांती पूजन कारियों में प्रुद्र कलश एवं वरुन कलश में जल भरकर सर्व प्रथम कुशा डालते हैं। कलश में कुशा डालने का व्यज्यानिक पक्ष यह है कि कलश में भरा हुआ जल लंबे समय तक जिवानों से मुक्त रहता है। पूजा समय में यज्वान अनामी का उंगली में कुशा की नाग मुद्री का बना कर रहनते हैं। कुशा आसन का यह महत्पह कहा जाता है कि कुश के बने आसन पर बैठ कर मंत्र जब करने से सभी मंत्र सिद्ध होते हैं। नास्य के केशान प्रवपन्ती नोरसी ताड मानते देवी भागवत में अरथात कुश धारन करने से सिर के बाल नहीं जड़ते हैं। और छाती में आगहत यानी दिल का दोरा नहीं होता। उल्लेकनी यह हैं कि वेद ने कुश को ततकाल फल देने वाली औशधी आयू की वृध्धी करने वाला और धूशित वातावरन को पवित्र करके संक्रमन फैलने से रुपने वाला बताया है। इस पर बैठकर साधना करने से आरुग्य, लक्षमी प्राप्ती, यश और तेज की व्रद्धी होती है। साधक की एकागरता भंग नहीं होती, कुशा की पवित्री उन लोगों को जरूर धारन करनी चाहिए जिनकी राशी पर ग्रहन पड़ रहा है। कुशा मूल की माला से जाप करने से अंगुलियों के एक्यू प्रेशर बिंदो दपते रहते हैं, जिससे शरीर में रक्त संचार ठीक रहता है। कुशा की पवित्री का महत्पत है। कुश की अंगुठी बना कर आनामिका उंगली में पहनने का विधान हैं, ताकि हाथ द्वारा संचित अध्यात्मिक शक्ती पुंज दूसरी उंगलियों में न जाए, क्योंकि आनामिका के मूल में सूर्य का स्थान होने के कारण यह सू दूसरा कारण इस उजा को प्रत्वी में जाने के से रुकने का है। कर्मकान के दोरान यदि भूलवश हाथ भूमी पर लग जाए, तो बीज में कुश का ही स्पर्श होगा। इसलिए कुश को हाथ में भी धारन किया जाता है। इसके पीछे मान्यता यह भी है कि हाथ की उजा की रक्षा न की जाए, तो इसका दुश परिणाम हमारे मस्तिश्क और रदय पर पड़ता है। उमीद है आपको कुशा से जुड़ी यह जानकरी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो ग्यान गंगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही महत्वपून और ग्यान वर्धक जानकरी हो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जरूर लाइक करें आपको पसंदाया हो तो हमारे इस वी आप क्लिक करिए है और सबस्क्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन हे इस इस कीब आप लिक अधो kur फिर से पहले मिल जाएगे तो हमारे इस वीडियो को देखनी लिए बहुत भूत ब desarroll